आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं intraday trading से जुड़े कुछ रियल लाइफ शॉकिंग इंसिडेंसेस के बारे में। साथ ही हम बात करेंगे कि intraday trading का आखिर सक्सेस रेट कितना है, क्या आप यहाँ पर पैसा कमा सकते हो। जब हमने इन सारी चीज़ों का एनालिसिस किया तब हमें यह भी पता चला कि intraday trading के एक्चुअल बेनिफिशियरीज कोई और ही है, जिनके बारे में हम वीडियो में बात करेंगे। साथ ही वीडियो के अंत में हम कुछ ऐसी intraday trading strategies के बारे में बात करेंगे जो हमें काफ़ी ज़्यादा पावरफुल लगी।
बाजार रिकवर करने की कोशिश में आखिरी डेढ़ घंटा होगा।
नमस्कार, मैं Prasad आपका आज के इस वीडियो में स्वागत करता हूं। तो पॉपकॉर्न लेकर रेडी रहिए, डिटेल में समझते हैं intraday trading के डार्क सीक्रेट्स के बारे में। आज के इस वीडियो के प्रायोजक हैं नावी health insurance, जिनके बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे। मार्च 2020 में पहला लॉकडाउन शुरू हुआ और मार्च और अप्रैल इन दो महीनों में ही इंडिया में 12 लाख डीमैट अकाउंट्स खोले गए। और खुलते भी क्यों ना, कई सारे लोग जो हाल ही में ही वर्क फ्रॉम होम करने लगे, उन्हें पता था कि एक्स्ट्रा टाइम तो हमें ज़रूर मिल रहा है, तो क्यों ना इस एक्स्ट्रा टाइम को यूटिलाइज करते हुए कुछ नया इनकम सोर्स शुरू किया जाए। और इसीलिए उनमें से कई सारे लोगों ने intraday trading को चुना, बिना ये समझे कि intraday trading के रिस्क और रिवॉर्ड्स क्या है। तो शुरुआत करेंगे एक ऐसी स्टोरी से जहां पर एक ट्रेडर ने ट्रेडिंग के रिवॉर्ड्स को तो समझ लिया, लेकिन ट्रेडिंग के रिस्क को समझना कहीं ना कहीं वो भूल गए। लेकिन उन्हें भी नहीं पता था कि उनकी ये एक गलती एक दिन उन्हें बहुत महंगी साबित होगी। जेसी लिवरमोर ने अपनी करियर की शुरुआत एक ऑफिस बॉय के तौर पे की और बाद में उन्होंने ट्रेडिंग का रास्ता चुना। जेसी लिवरमोर ने अपना ट्रेडिंग करियर बहुत ही यंग एज में शुरू किया था। 15 साल की उम्र में ही उन्होंने ट्रेडिंग से प्रॉफिट कमाना भी शुरू किया। 16 साल की उम्र में उन्होंने इतना प्रॉफिट कमाया कि खुद ही अपने पैसों से घर भी खरीद लिया। लोग सपनों में जितना पैसा कमाने के बारे में सोचते हैं, उन्होंने उतना पैसा 20 साल की उम्र में ही कमा लिया। एक दिन उन्होंने ऐसे ही कंपनी के शेयर शॉर्ट किए, अगले दिन अर्थक्वेक आया और उन्हें वहां पर भी बहुत ज्यादा प्रॉफिट मिल गया। अपने इन सक्सेसफुल ट्रेड्स के चलते जेसी लिवरमोर जल्द ही यूएस के one of the richest person की लिस्ट में चले गए। उसी बीच उनके मेंटोर जेपी मॉर्गन ने उन्हें यह भी कहा कि तुम्हें शॉर्ट सेलिंग से थोड़ा दूर रहना चाहिए, लेकिन शॉर्ट सेलिंग से मिले अपने सक्सेस के चलते जेसी लिवरमोर ने अपनी स्ट्रैटेजी कंटिन्यू की। फिर 1929 का ग्रेट डिप्रेशन आया, जहां पर अच्छे-अच्छे ट्रेडर्स डूब गए, लेकिन वहां पर भी जेसी लिवरमोर ने करोड़ों में पैसा कमाया। 1932 तक उनकी नेटवर्थ 20,000 करोड़ के करीब चली गई, यानी अपने करियर के पहले 30 साल में उनका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत बहुत स्ट्रांग रहा। लेकिन आगे जो हुआ वो सारे एस्पायरिंग ट्रेडर्स के लिए एक बहुत बड़ा लेसन बन गया है। फिर आया साल 1934, जिन strategies ने उन्हें 30 साल में बहुत सक्सेसफुल बनाया था, वही strategies अब उन्हें बड़े-बड़े लॉसेस दिला रही थी। लॉसेस धीरे-धीरे इतने बड़े हो गए कि उनकी नेटवर्थ लगभग जीरो के करीब चली आई। लेकिन कहीं ना कहीं उन्हें लगा कि अगर मैंने जीरो से इतना पैसा कमा लिया है तो अगेन मैं जीरो से शुरुआत करके इतना पैसा कमा सकता हूँ, और इसलिए उन्होंने लोन लेना शुरू किया। लेकिन अपने कंटिन्यूअस लॉसेस और लोन की बोझ की वजह से उन्हें घुटने टेकने पड़े और साल 1940 में उन्होंने सुसाइड कर लिया। जेसे लिवरमोर की तरह ही ऐसी हजारों कहानियां इंडिया में घटी हैं जिनका अंत उनकी जिंदगी के साथ हुआ। स्टॉक मार्केट में गोल्डन रूल हमेशा याद रखना, ग्रीड को आप कंट्रोल करें इससे पहले कि ग्रीड आपको कंट्रोल करे। अब सवाल आता है कि आखिर intraday trading का सक्सेस रेट कितना है। अगर हम स्टैटिस्टिक्स को देखते हैं तो एक साल के अंदर 100 में से 99 ट्रेडर्स को लॉस ही होता है और कई सारे ब्रोकरेज फर्म्स के स्टैटिस्टिक्स ये चीज़ बताते हैं। कुछ टाइम पहले zerodha फाउंडर नितिन कामत ने भी इन स्टैटिस्टिक्स की बात की थी। सिंपल भाषा में बात करें तो स्टॉक ट्रेडिंग की विनिंग प्रोबेबिलिटी और हॉर्स रेसिंग की विनिंग प्रोबेबिलिटी सेम ही है और दोनों भी जगह लक का रोल आपके एफर्ट से कई गुना ज़्यादा होता है। तो अगर intraday trading में सक्सेस रेट इतना ज़्यादा कम है तो फिर बहुत सारे लोग यहाँ पर चांस क्यों लेते हैं? तो ज़्यादातर ट्रेडर्स खुद से intraday trading नहीं करते हैं, उनसे intraday trading करवाई जाती है। इस पूरी चीज़ के पीछे एक बहुत बड़ा इकोसिस्टम है जिसमें सालाना लाखों ट्रेडर्स फंस जाते हैं। आप जानकर हैरान होंगे, intraday trading से अगर कोई बिलियनियर्स बने हैं तो वो ट्रेडर्स नहीं है, वो है स्टॉक ब्रोकर्स। आपने देखा होगा कि लगभग ज़्यादातर डिस्काउंट ब्रोकरेज फर्म्स डिलीवरी पर कोई भी ब्रोकरेज चार्ज नहीं लगाते हैं। उनके ब्रोकरेज चार्जेस सिर्फ इंट्राडे और फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस पर होते हैं, यानी कि लगभग उनका सारा रेवेन्यू ट्रेडिंग पर ही डिपेंड होता है। जैसे कि ट्रेडिंग में अनसर्टेनिटीज काफ़ी ज़्यादा होती है, उसी तरह लाइफ में भी हेल्थ से रिलेटेड अनसर्टेनिटीज काफ़ी ज़्यादा होती है और हेल्थ केयर एक्सपेंसेस भी आजकल दिन ब दिन काफ़ी महंगे होते जा रहे हैं। और इस चीज़ का एक सिंपल सोल्यूशन है नावी health insurance. बस अपने फ़ोन पर कुछ क्लिक्स की मदद से ही आप आसानी से नावी health insurance खरीद सकते हो। इनका मंथली health insurance प्रीमियम भी काफ़ी अफोर्डेबल है, जो कि सिर्फ टू हंड्रेड एंड फोर्टी वन रुपये से शुरू होता है। और यहाँ पर आपको सिंगल ऑक्यूपेंसी रूम मिलता है और रूम रेंट पर कोई कैप भी नहीं है। यहाँ पर आपकी जो इंश्योर्ड सम है वो ऑटोमेटिकली रिस्टोर हो जाएगी अगर आपको एक साल में कई बार हॉस्पिटलाइज होना पड़ता है तो। तो नावी health insurance के साथ अपनी हेल्थ को सिक्योर कीजिए और अनलिमिटेड ऑनलाइन डॉक्टर कंसल्टेशंस पाइए। मेरे कुछ फैमिली मेंबर्स भी नावी health insurance को यूज करते हैं और अभी तक का उनका एक्सपीरियंस काफी अच्छा रहा है। मिस्टर सचिन बंसल की इस कंपनी ने काफ़ी इनोवेटिव प्रोडक्ट रेंज लाई है। इनकी health insurance ईएमआई फैसिलिटी ने पूरी health insurance इंडस्ट्री को रिवोल्यूशनाइज कर दिया है। तो जरूर डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके नावी health insurance चेक कीजिए। सिमिलरली जो बिजनेस न्यूज चैनल्स हैं उनके भी ज़्यादातर व्यूअर्स intraday ट्रेडर्स ही हैं, जो डेली बेसिस पर ट्रेडिंग strategies के लिए न्यूज़ चैनल्स देखते हैं। और आए दिन आप देखते ही होंगे कि फेसबुक और इंस्टाग्राम पर कई सारे ट्रेडिंग कोचिंग क्लासेस के एडवर्टीजमेंट्स आती हैं, जहां पर उनके स्टूडेंट्स आकर बोलते हैं कि मैंने 45 दिन में इतने इतने पैसे स्टॉक मार्केट से कमाए। आप भी आइए और उस कोर्स को ज्वाइन कीजिए। कुछ लोग सही में उस ट्रैप में फंस जाते हैं और ट्रेडिंग की दुनिया में आ जाते हैं, लेकिन यहाँ पर लोग ये सोचना भूल जाते हैं कि सही में उस ट्रेनर की ये strategies इतनी ही पावरफुल होती तो उसे अपनी ये कोर्सेज इतनी ज़्यादा प्राइस में नहीं बेचने पड़ते।
तो सिंपली इन ट्रेडिंग कोचिंग क्लासेस की जो इनकम है वो भी इंट्राडे ट्रेडर से ही आती है। तो सिर्फ एक इंट्राडे ट्रेडर है जिसके बेनिफिशियरीज कई सारे हैं। तो इनमें से कई सारे लोग ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेडर्स को यहाँ पर किसी ना किसी बहाने से लाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर हम ये नहीं कह रहे हैं कि हर कोई ऐसा ही होता है, बहुत सारे जेन्युइन ब्रोकर्स हैं, बहुत सारे जेन्युइन चैनल्स भी होंगे, लेकिन ज़्यादातर लोगों की डायरेक्शन कुछ यही है। अब हम बात करेंगे intraday trading के दो बहुत ही पावरफुल strategies के बारे में, जिसमें से पहली है RSI, that is relative strength index. RSI में जीरो टू हंड्रेड ऑसिलेटर रहता है, जिसके बीच आरएसआई लाइन घूमती रहती है। तो यहाँ पर आपको दो लाइंस मिलेगी, पहली है थर्टी परसेंट लाइन और दूसरी है सेवेंटी परसेंट लाइन। जैसे ही आरएसआई थर्टी परसेंट लाइन के नीचे आ जाता है तो उससे आपको बाय सिग्नल मिल जाता है, जिसका ही मतलब है कि जैसे ही आरएसआई थर्टी परसेंट के नीचे आएगा तो वो स्टॉक ओवरसोल्ड कहा जाएगा। सिमिलरली जैसे ही वो स्टॉक सेवेंटी परसेंट के ऊपर चला जाएगा तब आपको उसे सेल करना है, क्योंकि जैसे ही आरएसआई लाइन सेवेंटी परसेंट को क्रॉस कर देती है माना जाता है कि वो स्टॉक ओवरबॉट है, यानी आपको वहां पर सेल पोजीशन लेनी चाहिए। और जब आरएसआई थर्टी परसेंट और सेवेंटी परसेंट के बीच में रहता है तब आपको स्टॉक को होल्ड करके रखना होता है। आरएसआई को आप बड़ी आसानी से अपनी चॉइस के स्टॉक्स पर अप्लाई करके देख सकते हो और इंट्राडे में थर्टी मिनट वन आवर का टाइम रेंज लेकर आप इसे अप्लाई करके लाइव मार्केट में ट्रेड भी कर सकते हो। आरएसआई के बाद आता है मैकडी। मैकडी में दो लाइंस होती है, रेड लाइन और ब्लू लाइन। रेड लाइन का नाम है सिग्नल लाइन और ब्लू लाइन का नाम है मैकडी लाइन। जैसे ही मैकडी लाइन सिग्नल लाइन से नीचे चली आती है आपको शेयर्स बाय करने का सिग्नल मिल जाता है, और जैसे ही मैकडी लाइन सिग्नल लाइन के ऊपर चली जाती है आपको शेयर सेल करने होते हैं। यहाँ पर आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज बता दूं कि जितनी मैकडी लाइन सिग्नल लाइन से नीचे चली जाएगी उतना बाय सिग्नल स्ट्रांग, और जितनी मैकडी लाइन सिग्नल लाइन से ज्यादा ऊपर जाएगी उतना sell signal strong. Intraday trading की हजारों strategies आपको मिल जाएगी। मैंने आपको वो दो स्ट्रेटेजी बताई है जो मुझे काफी पावरफुल लगी, लेकिन अगेन आपको बता दूं कि ट्रेडिंग में लक का रोल ही सबसे इंपॉर्टेंट है, इनफैक्ट strategies से भी ज्यादा। मैंने एक चीज देखी है कि कई सारे ट्रेडर्स मार्केट में पैसा कमाने लगते हैं, पहले बीस दिन तीस दिन में पैसा कमाते हैं और फिर इक्कीसवें दिन वो सारा पैसा चला जाता है। यही चीज ज्यादातर ट्रेडर्स के साथ होती है और उनका टाइम और पैसा दोनों बर्बाद कर देती है। जब रिसेंटली दिवाली के लिए मैं होम टाउन गया था तो वहां पर मुझसे यही सवाल पूछे गए कि intraday trading क्या होती है, मुझे वर्क फ्रॉम होम में थोड़ा टाइम मिलता है तो क्या मुझे ट्राई करना चाहिए, कौन सी वहां पर strategies हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना ये सारी चीजें सभी के साथ ही शेयर की जाए ताकि सभी को intraday trading के बारे में सब कुछ पता चल जाए। तो कंक्लूजन में एक एडवाइस मैं आपको दूंगा कि ग्रीड और ओवर कॉन्फिडेंस इनको कभी भी अपने ऊपर हावी ना होने दें। और ट्रेडिंग रेपुटेशन की तरह है जहां पर कमाने में सालों लग जाते हैं, लेकिन गंवाने के लिए एक लम्हा काफी होता है। तो जाते जाते नावी health insurance को जरूर चेकआउट कीजिए। तो सिंपली इंट्रो तो सिंपली <laughs> हाँ।